नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित होगी, चाहे वो ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, या फिर अगर बात करें जूनियर शिक्षकों के पदों के बारे में। इसके अलावा अगर बात की जाए यूपी टीईटी के बाद नई शिक्षक भर्ती और सत्ताईस हज़ार को लेकर सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप यूपीटीईटी 2021 क्वालिफाई करना चाहते हैं और इस बार अगर आपने क्वालिफाई करने का ठान लिया है तो आपके लिए आ चुकी है नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित पुस्तक, जिनके साथ साथ आप सभी पुराने पेपर्स भी सॉल्व कर सकते हैं, वो भी इस पुस्तक में दिए गए हैं, जिससे कि आपका नया या पुराना कोई भी पैटर्न से पूछा जाएगा, बड़ी आसानी से आप यहाँ पे क्वालिफाई कर पाएंगे। इतना ही नहीं, इस पुस्तक के अंदर आप सभी को मिलता है डिटेल में आंसर, उत्तरमाला के साथ साथ व्याख्यात्मक भी आंसर दिए गए हैं, जिससे कि आप डिटेल के साथ में क्वेश्चन को तैयार करें, क्योंकि क्वेश्चन घुमाकर भी पूछे जाते हैं नए पैटर्न में। इतना ही नहीं, अगर आप सब्जेक्ट वाइज बुक लेना चाहते हैं तो आप सभी ONLINE परचेज कर सकते हैं अमेजोन या फ्लिपकार्ट से, जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। सभी आप सभी को सब्जेक्ट वाइज पुस्तक देखने के लिए मिलेंगी। साथ ही इनकी जो टेस्ट सीरीज है, प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिनको भी आप सभी ले सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, अभी क्लिक करें और परचेज करें। ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर एक के बाद एक बड़े खुलासे होते हुए दिखाई दे रहे हैं और कहीं ना कहीं इसके अंदर प्रधानाचार्य की तरफ से पेपर को जो आउट करवाया गया था, अब वो मामला और भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। PNP की तरफ से अगर बात की जाए ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, अभी तक भले ये कहा जा रहा हो कि परीक्षा शांतिपूर्ण तरीके से हो गई है, लेकिन जितनी शांतिपूर्ण तरीके से हुई है के एन काटजू इंटर कॉलेज के अंदर, उससे यहाँ से कहीं ना कहीं परीक्षा के ऊपर खतरा मंडराता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती के अंदर एक बड़ा खुलासा देखने के लिए मिला है कि पेपर को सॉल्व करके यहाँ से भेजा गया था, मतलब कि इस पेपर कहीं ना कहीं सॉल्वर तक पहुंचा और सॉल्वर ने अपना काम करते हुए इस पेपर को सॉल्व भी कर दिया और उसके बाद में कहीं ना कहीं जो सॉल्वर है वो पकड़ा भी नहीं गया है। किस किस के पास पेपर पहुंचा, कई छात्रों के पास पेपर दिया गया है, ऐसी भी आशंका जताई जा रही है। अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 1500 सीटों के लिए परीक्षा करवाई गई है, अगर दो चार अभ्यर्थी को भी मिल जाता है तो लाखों छात्रों का जो भविष्य है वो अधर में लटक जाएगा। ऐसा खुलासा मैं नहीं कर रहा हूँ, ऐसा खुलासा किया एसटीएफ की रिपोर्ट के माध्यम से। अगर आपने कल वाला मेरा वीडियो देखा होगा तो उसके अंदर भी एसटीएफ की तरफ से ऐसा दावा किया गया था कि उनतालीस पेज के कहीं ना कहीं जो स्क्रीनशॉट मिले हैं क्वेश्चन पेपर को लेकर। अब यहाँ से हम कह सकते हैं कि पेपर तो आउट हुआ ही है, क्योंकि एसटीएफ ने अपनी पहली रिपोर्ट के अंदर ये बताया था कि उनतालीस पेज के कहीं ना कहीं जो उनतालीस स्क्रीनशॉट मिलते हैं पेपर से संबंधित, तो ऐसे में वो उनतालीस स्क्रीनशॉट अगर पेपर के ही हैं तो एक बात तय हो जाती है कि कहीं ना कहीं कई छात्रों को भेजे गए हैं व्हाट्सएप पर। अब किस किस को भेजे, कहाँ से कहाँ पहुँचे हैं, इसकी जांच होना मेन है। इसी के अलावा आज के समाचार पत्रों के अंदर आपको यहाँ पे भी जानकारियाँ देखने के लिए मिलेगी कि आरोपी प्रधानाचार्य, साथ ही अगर बात करें दो शिक्षकों को निलंबित कर दिया गया है। उसी के क्रम में नीचे जानकारी लिखी, सहायक अध्यापक प्रधानाध्यापक भर्ती के अंदर 2021 में बेटी को नकल कराने के लिए पेपर आउट कराने वाले आरोपी के एन काटजू के प्रधानाचार्य राम नयन द्विवेदी जी को, इसके अलावा अगर बात करें जो भी हैं जी तो क्या लगाना, इन सबको यहाँ पे गिरफ्तार करते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई की गई। डीआईएस की तरफ से इनको निलंबित कर दिया गया है। जैसा कि आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिलेगा, मामला काफ़ी ज़्यादा गर्म होता हुआ दिखाई दिया है। पेपर आउट प्रकरण चर्चा में देखने के लिए मिला है, माहौल गर्म होता हुआ दिखाई दिया तो डीआईएस की तरफ से यहाँ पे कहीं ना कहीं दौरा किया गया। साथ में जानकारी देखने के लिए मिली है कि इसको लेकर जल्द एक समिति का भी गठन किया जाएगा और ऐसे में इस कमेटी के माध्यम से फैसला लिया जाएगा क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। इसके अलावा अगर बात करें परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से भी इस मुद्दे को लेकर रिपोर्ट मांगी गई है। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने रिपोर्ट मांगी है कि पीएनपी की तरफ से यहाँ कहा गया है कि एन काटजू इंटर कॉलेज के अंदर क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिली हैं। साथ में उनकी तरफ से पीएनपी ने पहले ही निर्देशित किया था कि परीक्षा केंद्र पर कक्ष निरीक्षक, केंद्र व्यवस्थापक स्मार्टफोन नहीं ले जा सकते। अगर फ़ोन लेकर आते भी हैं तो कीपैड वाला आप सभी को लाना होगा जिसमें कैमरा नहीं होगा। डीआईएस आर एन विश्वकर्मा ने बताया कि वह बुधवार को जांच के लिए Bharat scout and guide inter college भी जाएंगे और जहां पर जानकारी लेने का प्रयास किया जाएगा। आसान भाषा में कहें तो भले ही पीएनबी की तरफ से ये कहा जा रहा है कि पेपर के अंदर कोई धांधली, भ्रष्टाचार या पेपर आउट नहीं हुआ है, लेकिन जिस प्रकार की कार्रवाई जारी है उससे तय है कि कहीं ना कहीं मामला ज़्यादा गंभीर था। इसी को लेकर यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि एसटीएफ ने डीआईएस को यहाँ से मामले की पूरी की पूरी जो रिपोर्ट है वो भेजी गई है। लगातार पूरा दिन आप सभी को यहाँ से रिपोर्ट देखने के लिए मिलती है। उससे भी गंभीर मामला आप सभी के सामने यहाँ पे आता है कि सॉल्वर ने हल कर दिया था पेपर और नहीं आया पकड़ में। ये बड़ी चीज़ आप सबको देखने के लिए मिलती है कि सहायक अध्यापक, प्रधान अध्यापक भर्ती का पेपर आउट होने के मामले को लेकर सॉल्वर ने अपना काम कर दिया था, उसने पेपर मिलते ही हल भी कर दिया। इस बात का खुलासा एसटीएफ की जांच में हुआ है। फिलहाल यह स्पष्ट नहीं है कि पेपर का हल की प्रति गिरफ्तार प्रधानाचार्य की बेटी तक पहुंची थी या नहीं। पुलिस की तरफ से यहाँ पे कहीं ना कहीं चारों को यहाँ फरार आरोपियों की तलाश जारी है और दो को गिरफ्तार कर लिया गया है जो कि प्रधानाचार्य साथ में शिक्षक हैं। अब ऐसे में सवाल यहाँ खड़े हो जाते हैं कि एसटीएफ की तरफ से एक बात पूरे तरीके से तय है कि सॉल्वर ने पेपर को सॉल्व कर दिया था, पहला। दूसरा यह है कि व्हाट्सएप के ऊपर उनतालीस से चालीस के आसपास स्क्रीनशॉट मिले हैं। अब वो पहुंचे हैं कि नहीं ये एक अलग सवाल हो सकता है, लेकिन यहाँ से एक बात तो तय है कि जब आग लगी तो धुआं उठा होगा, इस बात को बिल्कुल भी संशय दिखाई नहीं दे रहा है। उसी को लेकर नीचे आपको जानकारी देखने के लिए मिलेगी। पेपर खत्म होने तक सेंटर के आसपास मौजूद थे सभी के सभी सॉल्वर, लेकिन पकड़े नहीं गए। तो एक बार फिर से मामला फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर पेपर सॉल्व भी हुआ है, छात्रों को भी मिला है और उसके बाद सॉल्वर पकड़े भी नहीं गए हैं। ये सारा का सारा खुलासा किया गया है एसटीएफ की तरफ से। अब परीक्षा रद्द होगी कि नहीं इसका फैसला तो पीएनपी सचिव के माध्यम से लिया जाएगा। पीएनपी सचिव ने इसके बारे में जो रिपोर्ट है मांगी है पेपर आउट के मामले को लेकर, जैसे ही यहाँ पे इनको रिपोर्ट मिलती है उसके बाद में आपको आगे की कार्रवाई देखने के लिए मिलेगी और जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी।
लेकिन वही दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर प्राथमिक जूनियर के शिक्षकों के बारे में। उत्तर प्रदेश के अंदर लाखों की संख्या में उत्तर प्रदेश में शिक्षकों के पद खाली हैं, लेकिन भर्तियों के नाम पर छात्रों को सिर्फ जुमला देखने के लिए मिलता है। काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं। उसी को लेकर रोज कोई ना कोई समाचार पत्र के अंदर आपको ऐसी जानकारियां देखने के लिए मिल जाती हैं। उत्तर प्रदेश में शिक्षक साथी प्रधानाचार्य के कितने पद खाली हैं, इसकी जानकारी आपको दी जाएगी और टीईटी के बाद में शिक्षक भर्ती का किया जा सकता है ऐलान। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता से जुड़ी बड़ी तारीखें आपको देखने के लिए मिल रही। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके कहीं ना कहीं जो आवेदन होंगे वो कितनी तारीख से चलेंगे। इसके अलावा नीचे आप सभी को बताया जाता है कि आपकी जो परीक्षा होगी वो 28 नवंबर को करवाई जाएगी और 28 के बाद में आपका जो परिणाम होगा 28 दिसंबर को जारी कर दिया जाएगा। लेकिन सबसे अहम चीज़ आपको यहाँ से देखने के लिए मिलती है कि प्रदेश के अंदर शिक्षकों के कितने लाख पद खाली हैं। तो 2020 के अप्रैल माह की अगर बात की जाए, English मीडिया रिपोर्ट में छपी खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा संचालित अगर बात की जाए 1.59 लाख के समथिंग जो प्राथमिक और साथ ही जूनियर विद्यालय हैं उनके अंदर काफ़ी बड़ी संख्या के अंदर शिक्षकों की कमी है। शिक्षकों साथ में अगर बात की जाए प्रधान अध्यापकों के, लगभग यहाँ पे बताया जाता है कि डेढ़ लाख के आसपास जो पद है वो खाली पड़े हैं। ये रिपोर्ट 2020 की है। जब दोबारा से मांग की गई होगी या फिर दोबारा से डाटा आएगा तो पदों की संख्या और बढ़ सकती है। उसी को लेकर नीचे लिखा है कि ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कोविड की महामारी के बाद स्थिति सामान्य हो रही है। प्रतियोगी अभ्यर्थी की उम्मीद है कि जल्दी टीईटी संपन्न कराए जाने के बाद में शिक्षक भर्ती का जो ऐलान है वो किया जा सकता है। हालांकि अभी तक सरकार या विभाग के द्वारा किसी तरह की कोई आधिकारिक जानकारी नई शिक्षक भर्ती को लेकर नहीं दी गई है, क्योंकि सरकार की तरफ से तो यह एक कमेटी का गठन कर दिया गया है। उस कमेटी का हमें भी इंतजार है कि कब तक रिपोर्ट दी जाएगी। ना तो अभी तक कमेटी के माध्यम से कोई रिपोर्ट दी गई है। उत्तर प्रदेश के अंदर जैसा कि आप जानते हैं कि प्राथमिक के अंदर सत्तर पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा पद खाली होने की संभावना है। जूनियर मतलब कि उच्च प्राथमिक के अंदर भी तीस पैंतीस हज़ार पद खाली होते हैं, लेकिन वहाँ पे भर्तियाँ नहीं करवाई जाती हैं। प्रधानाध्यापक की बहुत बड़ी संख्या के अंदर पद खाली हैं। जब मैंने आप सभी को पीएबी की रिपोर्ट के माध्यम से वीडियो बनाकर जानकारी दी थी, तो ऐसे में इन तमाम पदों पर अगर सरकार भर्तियां निकाल देती है तो लाखों छात्रों को बेनिफिट मिल सकता है। फिलहाल अनुमान लगाए जाएँ, जैसा कि आप जानते हैं कि यूपी टीईटी होने के बाद में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन अवश्य जारी होगा। बस उससे पहले इंतजार है कमेटी की रिपोर्ट का। काफ़ी ज़्यादा ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जो लगातार पूछते हैं कि कमेटी की रिपोर्ट कब तक आने की संभावना है, तो इसके बारे में अभी तक कोई आधिकारिक तारीख नहीं बताई जा सकती। इसके पीछे की वजह यह है क्योंकि अधिकारियों की तरफ से इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया जा रहा है। उनका कहना है कि कमेटी की ओर से रिक्त पदों को लेकर काम किया जा रहा है, जैसी जानकारी मिलती है सूचना आप सभी को दे दी जाएगी।
साथ ही जिन छात्रों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT के परिणाम तो यहाँ पे आने शुरू हो गए हैं। पीजीटी के परिणाम पहले से घोषित हो गए, TGT के परिणाम जल्द घोषित हो जाएंगे। अब यहाँ पे कहीं ना कहीं छात्रों की तरफ से, छात्र संगठनों की तरफ से उत्तर प्रदेश के अंदर सभी खाली पदों को लेकर मांग की जा रही है। उसी क्रम में एक और भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिल सकती है, जो कि सत्ताईस हज़ार TGT PGT की होगी, जिसको लेकर लगातार चयन बोर्ड से कई बार मुलाकात की गई और चयन बोर्ड ने अपनी हर एक मुलाकात के अंदर ये जानकारी दी है कि सत्ताईस हज़ार पदों पर जो भर्ती का विज्ञापन होगा उससे पहले रिक्त पदों के लिए अधियाचन खोला जाएगा, पोर्टल के माध्यम से जानकारी ली जाएगी और उसके बाद जितने भी पद खाली होते हैं उस पर आपको भर्तियां देखने के लिए मिल सकती हैं। लेकिन फिलहाल जो आजकल चयन बोर्ड बिजी है वो कहीं ना कहीं TGT 2021 की भर्ती को करवाने में है, जिसके चलते अभी तक सत्ताईस हज़ार को लेकर कोई फैसला नहीं किया गया है। उसी क्रम में यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, आप सभी यहाँ देख सकते हैं कि चुनाव से पहले तमाम जो भी पद खाली पड़े हुए हैं सभी पदों को भरे जाने को लेकर छात्रों की तरफ से कल की तारीख में धरना प्रदर्शन दिया गया। उसी को लेकर यहाँ पे कैंडल मार्च भी निकाला गया। रोजगार के मुद्दे को लेकर यहाँ पे कहीं ना कहीं अड़तालीसवें दिन लगातार धरना प्रदर्शन जारी है। मांग आप सभी जानते हैं कि TGT PGT की सत्ताईस हज़ार वैकेंसी, इसके अलावा प्राथमिक शिक्षक भर्ती या फिर तमाम जितने भी पद उत्तर प्रदेश के अंदर खाली हैं, तमाम पदों पर जो भर्ती के विज्ञापन है वो जारी किए जाएं, जहां पे अभ्यर्थियों की तरफ से कैंडल मार्च निकालकर आयोगों से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग की गई है। क्योंकि बार बार सत्ताईस हज़ार भर्ती को लेकर जानकारी मुख्यमंत्री की तरफ से दी तो गई थी, लेकिन अभी तक कोई फैसला नहीं हो पाया। अब सत्ताईस हज़ार वैकेंसी को लेकर छात्रों की तरफ से धरना प्रदर्शन किए जाने की तैयारियां हैं। जल्द चयन बोर्ड के सामने भी धरना प्रदर्शन दिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट को लेकर, जो कि संबंधित है एलटी ग्रेड के बारे में। यूपीपीएससी की एलटी ग्रेड की नई शिक्षक भर्ती का इंतजार काफ़ी लंबे समय से अभ्यर्थी कर रहे हैं, लेकिन ऐसे में पुरानी भर्ती को लेकर अभी भी मामले लटके हुए हैं। कला के चयनितों की नियुक्ति फंस चुकी है। एलटी ग्रेड यूपीपीएससी की ओर से दो माह पहले जारी की गई थी नियुक्ति की संसूची, उसी को लेकर एलटी ग्रेड परीक्षा की अगर बात करें, कला विषय में चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंस गई है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग दो माह पहले ही चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति संसूची माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेज चुका है। सोमवार को इस मामले को लेकर अभ्यर्थी की मुलाकात देखने के लिए मिली, जहां पे एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की मांग की गई। नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा कि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने केवल बीएफ किया था, अब ऐसे में बीएफए की बात की जा रही है, उनके पास बीएड डिग्री नहीं थी। ऐसे में अगर बात की जाती है नब्बे अभ्यर्थियों का चयन हो गया। जब इन अभ्यर्थियों के अभिलेखों का सत्यापन किया तो मामले में पता चला कि आयोग माध्यमिक शिक्षा निदेशालय फाइल नहीं भेजी है। अब इसको लेकर मामला गड़बड़ होता हुआ दिखाई दे रहा है। एक तरफ नई एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का इंतजार है, तो वहीं दूसरी तरफ पुरानी भर्ती को लेकर अभी तक मामले क्लियर नहीं हो रहे हैं, जिसके चलते नई भर्ती भी फिलहाल लटकी हुई है। तो ऐसे में उम्मीद है कि जल्द यहाँ से भर्ती क्लियर होगी और उसके बाद नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।